Hi everyone, welcome back to my channel. आज की वीडियो बहुत ही अच्छी होने वाली है क्योंकि मैंने यहाँ पे Disha Parmar का reception eye makeup look create करा है। I hope आप सबको मेरी ये वीडियो हेल्पफुल रहेगी, पसंद आएगी। लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा और साथ ही बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना ताकि मैं इस तरह की जैसे ही वीडियो कोई भी अपलोड करूँ तो नोटिफिकेशन आप सबको मिल जाए। तो यहाँ पर मैं पहले अपनी स्पूली ब्रश की हेल्प से अपनी ब्राउज़ को कॉम कर रही हूँ। यहाँ पे मैंने पूरा पूरी कोशिश करी है कि Disha Parmar की रिसेप्शन लुक वाला आई मेकअप मैं पूरा क्रिएट कर पाऊँ। I hope मैंने यहाँ क्रिएट कर रखा हो। तो कमेंट में मुझे ज़रूर बताना कि कैसा लगा ये मेकअप लुक। बहुत ही ईजी है ये। और यहाँ पे मैं म्यूज़िक फ्लोर का जेल लाइनर लिया है ब्राउन वाला, उससे मैं अपनी ब्राउज़ को अच्छे से फिलअप कर रही हूँ। जैसे कि मेरी शेप है उसके अकॉर्डिंग फिलअप कर रही हूँ। आपकी भी जैसी भी शेप हो ब्राउज़ की, आप उस तरीके से शेप में इसको फिलअप कर लेना। एंगल ब्रश से बहुत ईजिली हो जाता है। यहाँ पे कंसीलर अप्लाई किया है मैंने मेकअप रेवोल्यूशन का। यहाँ पे बहुत ही अच्छा कंसीलर है, इसकी कवरेज बहुत ज़्यादा अच्छी है, आप देख सकते हो यहाँ पे एकदम बहुत ही अच्छी सी कवरेज आ गई। यहाँ पे मेरी आईज़ के सारे डार्क सर्कल वगैरह हाइड हो गए हैं। तो इस तरीके से मैं क्लीन कर रही हूँ। तो फ्लैट ब्रश की हेल्प से आपको इस तरीके से अच्छे से नीट एंड क्लीन करनी है अपनी ब्राउज़ को। यहाँ पे शेप आपकी बहुत ज़्यादा अच्छी आ जाएगी। आर्च शेप देना चाहो या फ्लैट देना चाहो, जैसे भी आप मर्जी अपनी शेप दे सकते हो इस कंसीलर की हेल्प से। कंसीलर आपका बहुत ही अच्छी क्वालिटी का होना चाहिए ताकि सब कुछ हाइड हो जाए, अच्छे से हमारा ब्लेंड भी हो जाए। तो सब कुछ मैंने सेट कर दिया, ब्लेंड कर दिया। मैं पाउडर से सेट भी कर रही हूँ कंसीलर को ताकि ये अपनी जगह से हटे ना, एकदम पैची लुक ना आए। अब मैं अपनी इस आई शेडो पैलेट से, मेरा most favourite eye shadow palette है, इससे मैंने यहाँ पे रेडिश और ब्राउनिश थोड़ा सा कलर है ये, इसको मैं एज अ लिड पे अप्लाई कर रही हूँ। जैसे कि मैं कर रही हूँ सेम आपको इस टेक्निक पे करना है हमें। और Disha Parmar का आई मेकअप में ज़्यादा ऊपर तक नहीं है, उनका आई मेकअप क्रीज के अंदर अंदर ही है। तो इस तरीके से आपको टैप टैप करके पूरा कलर अप्लाई करना है अपनी लिड पे। इसके बाद में थोड़ा डार्कर ब्राउनिश सा कलर है, इसको मैं अप्लाई कर रही हूँ ताकि थोड़ी सी डार्कनेस आए, जैसे कि उनके मेकअप लुक में दिख रहा है वैसी डार्कनेस है। आ, उनका मेकअप तो बहुत ही ज़्यादा हाई वाला हाईली मेकअप होगा, ब्रांडेड वहाँ पे प्रोडक्ट्स उनने यूज़ करे होंगे उनके मेकअप आर्टिस्ट ने। बट यहाँ पे मैंने बहुत ही सस्ती रेंज वाले प्रोडक्ट यूज़ करे हैं जो कि आप घर में ईजीली कर सकते हो। बहुत ही सिंपल है, जस्ट दो या तीन कलर आपको चाहिए, वहाँ पे आपका मेकअप अच्छे से अचीव हो जाएगा, क्रिएट हो जाएगा। यहाँ पे मैं अपने छोटा सा ब्लेंडिंग ब्रश लिया। ब्रश आपके पास अच्छे वाले होने चाहिए, अच्छे से होने चाहिए ब्रश, मतलब कि जो ब्लेंडिंग और अच्छे से हो जिसमें। तो यहाँ पे मैं इस तरीके से ब्लेंड कर रही हूँ, जो एजेस हैं उसके अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ, ऊपर तक नहीं कर रही हूँ, आप देख सकते हो मैं नीचे नीचे ही ब्लेंड कर रही हूँ ताकि इसकी हार्डनेस और हार्शनेस कम हो जाए और एकदम सॉफ्ट सी लुक आ जाए, एकदम ब्लेंडिंग सी लगे हर एक चीज़।
तो यहाँ
यहाँ पे मैंने अपनी ब्लेंडिंग में बहुत ज़्यादा टाइम दिया, आप देख सकते हो यहाँ पे मेरा स्ट्रगल, बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करना पड़ता है ब्लेंडिंग करने के लिए। ये तो थोड़ा मैंने मेकअप करते टाइम बहुत थोड़ी सी वीडियो में एडिटिंग करी है, स्प्लिट कर दी है थोड़े से बीच के वीडियो, बट इसमें ब्लेंडिंग आपको बहुत देर करनी पड़ेगी जब तक आपको इस तरीके का पूरा लुक ना आ जाए, आपको ब्लेंडिंग करते रहना है। इसके बाद मैंने थोड़ा सा डार्क कलर और अप्लाई री अप्लाई करा इन शेड्स को, जो कि डेप्थनेस कम हो गई थी ब्लेंडिंग करते करते। उसके बाद मैं यहाँ पे शिमर अप्लाई कर रही हूँ। शिमर इस तरीके का कॉपरी शिमर है, जैसे कि उनकी आइज़ में था वैसे ही है ये थोड़ा बहुत। तो उसको मैंने इन अपनी पूरी लिड पे अप्लाई कर रही हूँ। तो पूरी लिड पे आपको ये शिमर अप्लाई करना है। इस तरीके से फ्लैट ब्रश पे आपको शिमर ये ले लेना है और अप्लाई करना है। उसके बाद मैं अपने ब्लैक आई शेडो अप्लाई कर रही हूँ एज अ लाइनर। यहाँ पे बस एकदम स्मोकीनेस देनी है आपको, लाइनर की तरफ स्ट्रेट करके लगाना है और इसको स्मोक आउट करना है। बहुत ही अच्छे से करना है, इसको टाइम देना है बहुत ज़्यादा, एकदम हार्शनेस नहीं लगनी चाहिए, सब कुछ एकदम सॉफ्ट सा और स्मोकीनेस लगनी चाहिए यहाँ पे। तो उनका जो मेकअप है उस काइंड ऑफ स्मोकी टाइप भी है और थोड़ा सा रेडिश टोन में भी है। तो जैसे भी था मैंने सेम वैसे क्रिएट करने की पूरी कोशिश करी है यहाँ पे। तो ये छोटा सा मैंने ब्रश लिया है, तो इस ब्रश की हेल्प से मैं बहुत ही अच्छे से ईजीली लगा पा रही हूँ, स्मोक आउट कर पा रही हूँ। ये मेरा लाइनर या काजल जो भी कह सकते हो आप, काजल तो नहीं है ये, मैंने थोड़ा ब्लैक शेडो लिया, आई शेडो ही लेना है आपको, काजल नहीं लेना, आपकी मर्ज़ी है काजल भी ले सकते हो, उसको भी स्मज कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने बड़े से थोड़े से फ्लैट ब्रश से अच्छे से मैं इन सब कलर्स को अच्छे से स्मर्ज कर रही हूँ। तो अब आउटर कॉर्नर पर मैं इस तरीके से थोड़ा सा वी शेप बना रही हूँ ब्लैक शेडो से, जैसे कि उनकी लुक में थोड़ा सा आउटर कॉर्नर पर डार्कनेस है, ब्लैकनेस है थोड़ी सी, तो वैसे ही मैंने यहाँ पे क्रिएट करा है। बहुत ही लाइट एकदम ब्लैक शेडो लिया मैंने और उसे एकदम से ब्लेंड कर दिया है आउटर वी पे। और अब मैंने यहाँ पे नीचे जो भी था सब कुछ क्लीन कर लिया। आप कोई सा भी पाउडर ले लीजिएगा, मैंने यहाँ पे लूज़ पाउडर लिया था जो कि ब्लू हेवन का था, बहुत ही अच्छा लूज़ पाउडर है, आप भी ले सकते हो, एकदम बहुत ही अफोर्डेबल है, वन हंड्रेड या वन ट्वेंटी रुपीज़ का है ओनली। तो काजल वाटर लाइन पे अप्लाई करना है और लोअर लैश में दिशा का कुछ भी नहीं था ज़्यादा, बस लोअर लैश में उनका बस इस तरीके से थोड़ा सा ब्राउनिश शेड होता तो मैंने वैसे ही अप्लाई कर दिया ब्राउन, जैसे कि सेम ऊपर कलर अप्लाई करा था वैसे ही लोअर लैश में अप्लाई कर दिया। उसके बाद मैं इनर कॉर्नर ब्राउ बोन को अच्छे से हाईलाइट करा, अपने चीक बोन्स को भी। तो हाईलाइटिंग बहुत अच्छी करनी है क्योंकि सेलिब्रिटी होते हैं उनकी हाईलाइटिंग बहुत अच्छी होती है, उनका फेस एकदम चमक रहा होता है, शाइनी हो रहा होता है। मैं मस्कारा अप्लाई कर रही हूँ, तो लोअर लैश लाइन अपर लैश लाइन दोनों में आपको भर भर के अच्छे से मस्कारा अप्लाई करना है ताकि आपकी लैशेज़ अच्छी सी लगें, दिखें। उसके बाद मैं अपनी लैशेज़ अप्लाई कर रही हूँ। लैशेज़ मेरे पास सेम उनकी जैसी लैशेज़ नहीं थी तो मेरे पास जो अवेलेबल थी मैंने वो अप्लाई कर ली। आप अपनी आइज़ के अकॉर्डिंग कोई भी लैशेज़ अप्लाई कर सकते हो, मार्केट में ईजिली मिल जाती हैं, बहुत ही सस्ती वाली भी मिल जाती हैं और अच्छी अच्छी ब्रांडेड की तरह होती हैं और सस्ती होती हैं। तो रेड चेरी की मैं अप्लाई करी है आई लैशेज़। तो ये है मेरा फाइनल लुक। आई होप आप सबको मेरा ये ट्यूटोरियल अच्छा लगा होगा। तो लाइक शेयर एंड कमेंट आपको ज़रूर करना है और मुझे इंस्टाग्राम पे भी ज़रूर फॉलो कर लीजिएगा। साथ ही मैं अपना इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, तो आप मुझे फॉलो कर लेना। और यहाँ पे भी मेरा इंस्टाग्राम का नेम मेंशन हो रहा है, आप सर्च करके आ सकते हो। तो मैं मिलती हूँ आप सबको अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye.